हाँ जी प्यारे बच्चियो सेवन क्लास आज एस वीडियो च बेटे आपां स्तार मां पार्ट करना है मेरा नाम है शिल्पा बांसल मैं सरकारी हाई स्कूल गुर्णानक पुरा विखे एसस दे पोस्ते कम कर रही हां तो आनू एद्धू पहलना सारे चैप्टर्स अप्लोड क कर दिते गए जिना बच्चया नू पेपर्स दे दोरान इना लेसंस दी लोड़ पहुगी ओ चैनल सब्सक्राइब कर सकते देखो जी अपा स्टार्ट कर देए अठार्मी सदी विच मुगल समराज खेरू-खेरू होना शुरू हो गया अते उत्री अते दखनी पारत विच बहुत सारे सुतंतर राज स्थापत हो गए दखनी पारत विच मराठियां हैदराबाद दे निजामा मैसूर दे हैदर अलियत टिपू सुल्तान ने अपने-अपने सुतंतर राज स्थापत कर ले सन जिवें आज की है कि अठाई जडियां स्टेट्स है उनना दा केंदर दि गया जीदनाल की होया कि उत्तरी पारत विच बंगाल अवद रुहेल खंड मथुरा ते पंजाब वर्गे नमे राजा दी स्थापना हुई उत्तरकालीन मुगल औरंग जेब दी मौत तो बाद जेडे शासका ने राज किता उनना नू उत्तरकालीन मुगल क्या जान्दा है ओ इन्ने शक्ती हीन सन की समराज दे दूर दे प्रांता नू इकठा ना कर चके बहादर शा ने छे साल राज किता प्रंतु ओ मुराठा ते सिक शक्तियां दे उत्तान ते काबूना पा सक्या ते 1712 विच उस दी मौत होगी जहादार शा बहादर शा पहले दी मौत तो पिच्छो उस दा पुत्तर राजगदी ते बैठा जिदा नाम सी जहादार शा उसने कोज में ही ने ही राज किता उस दे राजकाल दुरान दो प्रा हुसेन अली ते अब्दुल बहुत शक्तिशाली हो गई सन ओ जहादार शा न पिच्छो उस दा पती जा फारुक सियर दिल्ली दा दर बाच्छा बनेया ओ केवल ना दा ही राजा सी हुसेन अली ते अब्दुल दो परामा द्वारा ही समराज दा राज परबंद चलाया जान्दा सी जिन्ना नू सैयद पर आक्या जान्दा सी स्तारा सा उन्नी इस्वी विच जदों उसने सैयद परामा कोलों आजाध हों दी कोशिश किती ता उसने उन्ना ने इसनों मार दिता मुहम्मद शा अगला प्रसिद शासक सी जिसने स्तारा सोन्नी तो स्तारा सोडता अली ता क्राज किता प्रंतु उस दे शक्तिशाली गुवर्नरा ने देश दे वाखवाख हिस्यां विच सुतंतर राज स्थापत कर ले सान। इस समय विच सिखां, मुराठ्यां, जाटां अते राजबूता ने मुगला विरुद विद्रो कर दिता। बहादर शा जफर अखीरला मुगल बादशासी जीरी फोटो बनी हुई उपर, उस नू 1888 इस्वी विच अंग्रेज्जा ने गद्धी तो उतार के मुगल समराज दा अंत कर दिता। उद्धु बाद नवे राजनीतिक संगठन वने, माधकाली इन युग विच मुहम्मद शा तो बाद परदेशक राज बौध शक्तिशाली बान गेशन। परदेश मतलब राज जिमें बंगाल अठार्मी सदी विच बंगाल मुगलां तो सतंतर होन वाला पहला राज सी लाइन टिक कर लो। स्तारा सो स्तारा इस्वी विच मुर्षद कुली खां मुगलां अधीन बंगाल अते उडिस्ता दा सुब्वेदार बनेया। वास्तविचो सुतंतर राज विच राज कर दा सी उसने टाकादी बजाये मुर्षदा बादनू अपनी राष्टा निबनाया। वो एक योग अते समझदार शासक सी उसदी मौत वास स्तारा सो स्ताई इस्वी स शुझावू दीन उसदा उत्राधकारी बनेया। शुझावू दीन स्तारा सो तेती इस्वी विच बंगाल अते उडिस्ता दा नमा शासक बनेया। उस दे राज विच पूरी तरां शांती सी उस दी स्तारां सा 49 विच मौत हो गी शुजावदीन दी मौत तो पिछों उस दा पुत्तर सर्फ राज खान उस दा उत्रादिकारी बनया ओ एक अयोग शासक सी ओ अली वर्दी खान द्वारा स्तारां सो चाली इस्वी दी लडाई विच मारया गया अली वर्दी खान स्तारां सो चाली इस्वी विच बंगाल भिहार उडिसा दनमा शासक बनया लाइन टिक करो अली वर्दी खान तो बाद शिराज दौला शासक बनया उसने बहुत सुधार किते खेती बाड़ी द्योग पार्नुवी उन्नत किता ते राजदे विच शान्ती अथे खुशाली दी स्थापना किती फेर सी अवद बारे उसने राजदी आर्थिक स्थिती विच लोडीन दे सुधार किते अते खेती बाड़ी बालवी बहुत त्यांद था उस दी 149 विच मौत हो गई शादद खान दी मौत पिच्छों सवदर जंग अवद दा नमाशासक बनिया उसने 1444 विच अक्राज किता और मुगल बादशादा मुख वजीर वी के रहा 1444 विच उसदी मौत हो गई उस तो बाड शुजा उदौला लखनव दा शासक बनिया उसने रुहेल खान दे इलाके जितले ते 1454 विच उसदी मौत हो गई शुजा उदौला तो बाद असफ उदौला अवद दा शासक बनिया कुद समय बाद अंग्रेज गुवर्नर वान हास्टिंग्स ने असफ उदौला दी फैजा बाद दी संदी कारण करण ले मजबूर कर दिता उसनू अवद विच रखी गई अंग्रेजी फौज बदले दित्ती जानवाली रकमनू वदौन लेवी मजबूर किता 1797 इसवी विच आसफ उदौला दी मौत हो गई फेर है है हैधराबाद विच निजाम उल मुल्क जिस दा अरंबक नाम चीन किलिच खान सी और हैधराबाद राज़्दा संस्थापक सी और मुगल शास्तक मुहम्मद शा दा मुख वजीर सी उसने हैधराबाद नू अपनी राष्टा नी कोशित किता मुगल बाश्याने निजाम उल मुल्क नू दखन दा सुबेदार मान लिया अते उसनू आसव जा दी उपाद्धी दित्ती पावे ए सब कोज केवल दिखावा ही सी प्रंतु ओ हुन हैधराबाद दा असल शासक बन गया सी ओ अते उस दे उत्रादिकारी आसव जा वांश नाल संबंद रख देसन अते उनानू हैधराबाद दिन जाम क्या जानदा सी फिर हैधर अली बारे देखो जो मैसूर दा राजा सी शासक बनेया अपने शासन काल दुरान हैधर अली ने मैसूर वी चंगा शासन स्थापित किता दूसरे तरमादा सतकार करदा सी बहुत सारे इलाके उसने जित्ते ते शक्तिशाली राजा बनेया उसने बहुत सारे हिंदुआ नू उच ओध्या ते न युक्त किता उसने मराठ्या, हैधराबाद दिन जाम, करनाटक देख शासका अते अंग्रेजा नाल बहुत लड़ाईया लड़िया यह बहुत इंपोर्टन है एंग्लो मैसूर युद पहला एंग्लो मैसूर युद विच हैधर अली ने अंग्रेजा नू बुरी तरह राया तो दुझे विच हैधर अली दी मौथ होगी इसी जो 1782 विच होया सी लास्ट लाइन दी तुझ देखो फेर डिपो सुल्टान बारे जिननु मैसूर युद विच न टाइगर विच वू पहारत विच अंग्रेज्जा न दे अत्याचारी शासंदांथ करना होँदा C इसले उसने अपनी फोश दे हते आरांदा अधुनिक की करण किता मतलब उननानू नमा बनवाया अधे अधुनिक सेना वी त्यार किती उसने राजदे उधियोग अते वपार नू उननत किता ओस्तारा सुनन डिन्वे इस्वी विच अंग्रेज्जा नाल मैसूर दे चौत्थे युद्ध विच मार्या गया फिर हैं मराठे औरंग जेदे राजकाल विच शिवा जी ने महाराष्टर विच इक सुतंतर मराठा राजदी स्थापना किती परदान मंतरी मतलब पेश्वया दी अगवाई हेट मराठा राजदा बहुत विस्थार होया शिवा जी जो मराठा सी मराठा वांश दी स्थापना किती इनना दा जनम दी अप्रैल 1623 वी विच शिवनेर दे किले विच पूना विखे होया इनना दे पिता शाजी भूसले एक वड़े जगीरदार सन बीजापूर्दे सुल्तान दे दरबार विच एक कुच्ची पद्वीत नियुक्त सन शिवा जी दी माता दनाम जीजा बाई सी शिवा जी उत्ते जीजा बाई दादा कॉंड देव अते गुरू राम दास जी दा बहुत परबाव सी शिवा जी एक देश पक्त सन उपारत विच्च मुसल्माना दे अत्याचारी राजदान्त करके एक सतंतर हिंदू राज स्थापित करना चौन दे सन 1646 विच जदो बीजा पूर्दे सुल्तान अली आदल शा अभिमार हो गए ता शिवा जी ने तोरन दे किले नू अपने कबजे विच कर लिया इस तो बाद उना ने 1646 विच पुरंदर, कुंडाना, कौंकन, कल्यानी आते सिंगगड दे किले आते कबजा कर लिया 1648 विच दादो जी कौंड देव दी मौत तो बाद उसने पूना उत्ते भी कबजा कर लिया 1649 विच बीजा पूर्दे सुल्तान ने अफजल खान दे अधीन शिवा जी दे विरुद एक सेना पे जी प्रंतु ओ शिवा जी नू पकड़ना सक्या इस करके उसने शिवा जी नू संदी ते दस्थकत कर लिए परताप गड़े किले विच बलाया ज़दो एक दुजे नू मिलन लगेत अफजल खान ने शिवा जी नू मारं दी कोशेश किती प्रंतु शिवा जी ने उसनू मार देता अंतविच सुल्तान दे ने शिवा जी नाल संदी कर ली अते उसनू इक सतंतर शासक मन लिया मुगला नाल की में संबन सी शिवा जी दे औरंग जेव शिवा जी दे वाद्दे परबावनू सैन ना कर सक्या उसने शिवा जी नू शिवा जी दे विरुद दखनी पारा दे सुब्यतार शाइस्ता खान दी अगवाई हेट एक सेना पूने विखे पेजी शाइस्ता खान ने शिवा जी मराठे दे कई इलाके के लिए अते पूने ते अधकार कर लिया 1603 इस्वी विच एक रात नू शिवा जी अपने 400 सानिका समेत एक बराद दे रूप विच पूने विच धाखल हो गए उनना ने अध्दी रात नू शाइस्ता खान ते हमला कर दिता प्रंतु शाइस्ता खान अपनी जान बचा के पज गया इस हमले विच शाइस्ता खान दा पुत्तर अब्दुल फते अते बहुत सारे मुगल सैनिक मारे गए 1603 इस्वी विच जदो शिवा जी अते उस्दा पुत्तर औरंग जेव नू मिलन ली आगरा पहुंचे ता औरंग जेव ने ओना नू कैदी बना लिया प्रंथु शिवा जी अते उस्दा पुत्तर मठ्याई दियां टोकरियां विच बैठके जेल विचों बचके निकल गए शिवा जी ने आपने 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 एक सुतंतर शासक को शित कार दिता आते छत्रपती दिवा दिवीतारण की तिलाइन टिक करो 1680 विच उन्हादी मौत हो गई उन्हादी मौत्तों बिच्छों उन्हादे पुत्तर शंबा जी एक नमा शासक बनाया उन्हाने पर उन्हे वदिया नी सी इन्हे योग नहीं सी योग निकले औरेंग जेद्धे हुकम अनुसार शंबा जी नू कैत्तरन पिच्छों 1699 विच मौत्त दे काट उतार दिता गया शंबा जी दे मगरोंना अप्रा राजा राम नू शासक बनाया गया उसने मुगला विरुद अपना संगर्ष जारी रख्या 377 विचोना दी मौत हो गई फेर रोना दी मौत पिच्छों उस दी विद्वा राणी तारा भाई अपने चार सालना दे पुत्तर शिवा जी दुजे दी सरप्रस्त बनके शासन करन लगी बहुत भादर इस्तरी सी 377 विच औरंजेब दी मौत पिच्छों 388 विच शाहू शासक बरनन लई काम्याब होया उसने बाला जी विश्विनाथ नू अपना पेश्वा न्युक्त किता हॉली हॉली राश दिया सारिय शाक्ठियां बाला जी विश्विनाथ को ला गईया शालना दी मौत हो गई बालाजी विश्विनाथ दह मगरों उनना दापुत्तर बाजी राँ 146 विच पेश्वा बनें एमद श्यापदाली ने 378 इस्वी विच पानी पद्धी तीजी लड़ाई विच मराठा नू हरा दिता पेश्वा इस हार नू सैन ना कर सके दोना दी मौत होगी माधव राउ 378 इस्वी विच चौथा पेश्वा बनेया माधव राउ दी मौत पिच्छो नरायन राउ माधव राउ नरायन अते बाजी राउ दुज्जा पेश्वे दे ओदे ते रहे 1818 विच लॉर्ड हैस्टिंग्स ने मराठ्या दी आखरी पेश्वा बाजी राउ दुज्जे नू हरा के मराठा राजदा अंत कर दिता फिर है राजपूत मुगला आते राजपूतां दे मित्तरता पूर्ण संबंध सन पर औरंग जेब दे कारज काल समय ओ अलग लग हो गए औरंग जेब दी मौत तो पिच्छो जदो मुगल समराज दा पतन होना शुरू होया तो सतंतर हो गए अंबर दा जिसनों जैपूर क्या जानदा है शासक सवाए राजा जैसिंग पर सिद राजपूल शासक सी उसने साइंस विशेदी सिख्या नो शाहित किता उसने जैपूर नो सुंदर गुलाबी शैर बनाया उसने दिल्ली जैपूर जैन मतुरा विखे कई जंतर मंतर औरेंग जेद्य अत्याचार कारण मतुरा दे जाटा ने गोकुल दी अगवाई हेट मुगला विरुद विद्रो करना शुरू किता उस्तों पिछो जाटा दे ने राजा राम अते फेर चूडा मन दी अगवाई विच हेट संगर्शारी के रखे चूडा मन मुगल बाधशा कोलों अते 5 sao स्वारी मनसबदारी प्राप्तकरन वीच सफल हुया उसने उत्राधकारी बदन सिंग ने आपने सेनानु शक्तिशा ली बनाया उसने आपने राज विच कई किले बनाये उसने पर्त पूर्णु अपनी राश्टा नी बनाया उसने आग्रा मेरट अलीगड हर्याना दे इलाक्या ते कबजा करके आपने राज़दा विस्थार किता फेर आप जदों काल कर देया फेर आप दिया है गुर्गोविन सिंग जी दिवारे जदों सिखां दी गाल हुन दिया है इना ने बहुत लंबा संगर्श किता सिखां दे मुग दर कौम दा जनम होया जिस ने मुगल सम्राज दा अन्त किता गुर्गोविन सिंग जी अते मुगला विचाले अनननपूर शाहीब दी पहली अतेientesी चमकौर शाहीब दी क्यदरणने विख़े कई लढ़ाया?] गुरु जी ने मुगला विरुद चमकौर साहिब दी महान लडाई लड़ी इस लडाई वी शिरी गुर्गोविन सिंग जी दो पड़े शाहिप जाद्या अजीत सिंग अदे जुजार सिंग शहीद हो गए स्तारासु छे इस वी विच शिरी गुर्गोविन सिंग जी ने खिद्रानना जा मुकसर दिल डाई विच मुगला नुगुरी तरा हराया बंदा सिंग भाहाद्वर उस्तो बाद गुर्गोविन सिंग जी तो बाद बंदा सिंग भाधर दा जनम स्ताई अक्तूबर 1670 नू जम्मू दे पुंच जिले दे एक पिंड राजोरी विखे हुया उजमुडला नाम लच्मन्दासी 1788 इस्वी विच जदो नंदेड विखे गुरु गोविन सिंग जी नालोना दी मुलाकात हुई तक गुरु जी ने बंदा सिंग भाधर नू बंजाब विच जा के सिखान दी मदद करन ली ते नाल ही मोगला देत्या चारा तोना नू बचान ली हुकम दिते पंजाब विच पहुंचन थे काफी गिंती विच बंदा सिंग भाधर नाल सिख बहुत रा लगे बंदा सिंग भाधर ने स्तारा सु नौ इस्वी विच कैथल तो अपनिया जितना दी शुरवात किती इस तो पिच्छोंना ने समाना का पूरी सडोरा ते जितना प्राथ के किया बंदा सिंग भाधर ने शिरी गुर्गोमिन सिंग जी दे दो छोटे शाइब जाद्या जरावर सिंग अते फते सिंग दी मौदा बदला लैनली नवाब वजीर खानू हराया अते छपड़ चिडी दे बहुत इंपोर्टनेंट जगय जितनी लड़ाई हुई सी दे स्थान ते उनानू मार देता इस तो कोद समा पिछो बंदा सिंग भादर ने सहारणपूर, बेहाथ, जलालाबाद, करनाल, पानीपत, अम्रिसर, गुर्दासपूर, कालानौर, पठान कोड़ ती जितना म्राप कितिया उसने लोगर नू अपनी राष्टा निबनाया लाइन टिक करो बंदा सिंग भादर ने पंजाब विच सिख राष्टापित किता 1715 विच मुगला ने बंदा सिंग भादर रते उस्जे साथिया नू गिरिफ्तार कर लिया थे दिली बेश दिता गया बंदा सिंग भादर नू कतल करन तो पहला उस ने तिन साल दा पुत्तर अजे सिंग नू उसे सामने कतल किता गया इस सोबाल बंदा सिंग भादर नू 9 जून 1716 इस्वी विच नू शहीद किता गया अब्दुस सेयद खान फारुक सिवर ने 1716 इस्वी विच अब्दुस सेयद खान नू पंजाब दा सुबेदार न युक्ट कर दिता उसने अपने शासक काल विच अंगिनत सिखान दा कतल कर दिता इस करके मुगल भाशा फारुक सियार ने उसनू राजदी तलवार दा खिताब दिता फिर जकरिया खान बार 1726 इसवी विच अब्दुस सेयद खान दे पुतर जकरिया खान नू पंजाब दा सुबेदार बनाया गया उसने सिखान दा मन करन विच सक्त नीतिया अपनाया उसने बौग इंती विच सिखान विच शिखान वरवाया पाई मनी सिंग महताप सिंग तारू सिंग हकीकत राय बहुत परसिद्ध लोग सांजिना दियोंने शहीद्धी करवा दिती फिर याहिया खाँ 1745 सुई चक्रिया खान दा पुत्तर याहिया खाँ पंजाब दा सुब्यदार बनया वह भी फिर बहुत माड़ा कर रहा सी उसने कानु वाल विखे सिखा उते अचानक हमला कर दिता सात हजार सिख मारे गए तिन हजार नू कैद कर लिता गया इस कटना नू छोटा का लुकारा भी क्या जंदा है फिर है मीर मनू मीर मनू पंजाब दा नवास उब्यदार बनया बोग इंती विच सिखा नू उसने मारया प्रंतु मीर मनू सिखा वाल पूरा त्यान ना दे सक्या इस करके सिखा ने अपनी शक्ती नू वदेरे संगठित किता फिर एहमद शा अब्दाली एहमद शा अब्दाली अफगानिस्तान दा शासक सी उसने पंजाब उत्ते आठवार हमला किता इनना हमल्या ने सिखा नू आपस विच संगठित होन ली सुनेरा मौकप दिता 1755 विच सिखा नेला हौर ते कब्झा कर लिया ते अपनी सुतंतरता दा एलान कर देता प्रन्तु उन्ना दा कोई नेता नी सी इस करके उन्ना ने अपने आपने आपनू जथ्या विच संगठित किता एनन जथ्या नू मिसला क्या जान्दा है जेडियां की बारासी शुक्राचार्या मिर्सल दे सर्दार महाराजा रंजीत सिंग सन उनना ने सारीयां मिसलाउने कठा करके पंजाब विच सुदंतर राजदी स्थापना किती एह है महाराज रंजीत सिंग जी एसी अपना पार्ट वेटे 18 सदी विच पारत जेस चप्टर आपनों सिख्खां दे बारे मुगलां बारे जो लड़ाईयां हुई यां जो राज था पित किते गए उस बारे आप आप इस चप्टर विच पढ़े आओ ये नक्षा भी है रजे एनु त्यानल देख्यों पहले पेशते आया सी मुगल समराज दी बारी सीमा मुगल इस तो बाद अपना पंदर्मा पार्ट है वेटेव मैं तुझा अपलोड कर दूंगी तो थैंक यू ओल अप्यों